क्या हमें knee pain में X-ray करवाना चाहिए या MRI करवानी चाहिए? क्या मैं स्टिक यूज़ कर सकता हूँ जब मुझे knee pain है चलते हुए? क्या मुझे जो नी में मेरी कट-कट की आवाज़ आती है या क्लिकिंग Sound आती है जब मैं नी को फोल्ड करता हूँ या उसको स्ट्रेट करता हूँ, क्या ये सही है? Hello and welcome to fifty first episode of knee pain relief series. I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आपके इन्हीं तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। उसका मैं आंसर भी दूंगा और उसका डिटेल भी बताऊंगा कि किस तरह से हमें क्या यूज़ करना चाहिए और क्या कब करवाना चाहिए। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सबके होते हैं जिसको हम कमेंट्स में से लेते हैं या आपके कंसल्टेशंस में से लेते हैं, तो उसको एक उसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाता है ताकि आपको सारा समझ आ जाए, क्योंकि ये लोग बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चंस होते हैं। तो सबसे पहला जैसे है कि लोग पूछते हैं हमें जब भी knee pain है तो X-ray करवाएं या MRI करवाएं। देखिए, जब knee pain होता है तो ये डिपेंड करता है कि हमें किस तरह का knee pain है, उसके हिसाब से हम सोचते हैं कि X-ray या MRI. क्योंकि जिसको ओल्ड एज है उसमें तो हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इसका जो स्पेस है, नी में जो स्पेस कम हो जाता है, गैप कम हो जाता है, तो उसको हम Osteoarthritis बोलते हैं, वो एज रिलेटेड प्रॉब्लम है। पर आजकल ये यंग में भी हो रहा है। और अगर आपको कोई स्पोर्ट्स इंजरी हुई है या आपने कोई कभी पैर मुड़ा है या आपके नी में कुछ भी नहीं आ रहा, मान लीजिए हमने X-ray करवा लिया उसमें नी बिल्कुल सीधा दिख रहा है, तो फिर हमें स्पोर्ट्स इंजरीज में या इस तरह के जब नी मुड़ता है, जब सॉफ्ट टिश्यू इंजरी होती है, तब हमें MRI करवानी पड़ती है। क्योंकि X-ray जो होता है वो सिर्फ हड्डियों को दिखाता है, MRI हमारे सॉफ्ट टिश्यूज जैसे मेनिस्कस हो गया, लिगामेंट्स हो गए, और भी अगर कोई किस तरह की इंजरी है उसमें, तो वो हमें MRI से दिखती है। तो ये डिपेंड करता है कि आपको प्रॉब्लम किस तरह की है। एग्जाम्पल के तौर पे आप मान लीजिए कहीं पे जा रहे हैं और चलते चलते नी मुड़ गया, उसके बाद आपने X-ray करवाया तो लोग कहेंगे X-ray तो बहुत नॉर्मल है क्योंकि उसमें तो हड्डी दिख रही है, उसमें स्पेस तो कम आएगा नहीं, पटेला भी पोजीशन में रहेगा। अब जब MRI करवाएंगे उसमें आएगा ACL का पार्शियल टीयर या ग्रेड टू का टीयर हो गया। तो इस तरह से हमें MRI में ये चीज़ें क्लियर होती हैं। X-ray में क्लियर होता है जब ओल्ड एज है उसमें स्पेस कम दिखेगी, पटेला की अगर थोड़ी सी डेविएशन है तो वो दिख जाएगी, पर जो सॉफ्ट टिश्यूज़ की हैं यानी कि मेनिस्कस और लिगामेंट्स हैं वो हमें X-ray में नहीं दिखेंगे। इसलिए जिस तरह का हमें प्रॉब्लम होता है उस तरह का हमें X-ray या MRI उस हिसाब से डॉक्टर जो आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। मोस्टली इसमें क्या होता है, फिजिकल एग्जामिनेशन करके भी पता लग जाता है कि हमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। जैसे मेनिस्कस के टीयर के टेस्ट हैं, वो मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, ACL टीयर कैसे टेस्ट करते हैं, मेनिस्कस टीयर कैसे टेस्ट करते हैं, वो आप वीडियो देखा कीजिए, इससे आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी, आपको पता भी लगेगा कि बिना MRI के हमने किस तरह से इसको फिजिकली एग्जामिन करना है, टेस्ट करना है। फिर भी जब भी आप X-ray या MRI करवाते हैं तो फिजिकली डायग्नोज होना ज़रूरी होता है, इससे आपको पता लग जाएगा। क्योंकि MRI जो है, हो सकता है वो जो उसने ACL टीयर दिखाया वो आपको बहुत पहले कभी इंजरी हुई हो तब भी हो सकता है, वो वो एसीएल भी वहाँ पे पड़ा हो सकता है, डैमेज डैमेज एसीएल, हमने ध्यान नहीं दिया, धीरे धीरे अपने आप रिकवर कर गया। मिनिस्कस जो है, मोस्टली मिनिस्कस टीयर हर एक की एमआरआई में लिखा होता है, वो भी पुराना पड़ा हो सकता है। chondromalacia patella लिखा होता है आपकी एमआरआई में, तो वो सब चीज़ें जो है वो पुरानी पड़ी हैं, जो कि रेडियोलॉजिस्ट ने इस बार एमआरआई करवाया उसमें उसको दिखी तो उसने वो मेंशन कर दी। पर हम सोचते हैं कि मुझे इतनी सारी प्रॉब्लम आ गई नी में, ऐसा नहीं होता। एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम होती है, उसमें से आपकी पुरानी इंजरी भी साथ में दिख जाती है, इसलिए आपको वरी करने की बात नहीं है। अपने ऑर्थोपेडिशियन और फिजियोथेरेपिस्ट को दिखाइए और कोरिलेट करवाइए क्लिनिकली कि मेरा जो प्रॉब्लम आया वो इसके साथ मैच भी करता है या नहीं करता है, क्योंकि मोस्टली ये सिम्टम्स और फिजिकल एग्जामिनेशन से पता लग जाता है। तो knee pain के रिलेटेड आपको जो भी एक्सरसाइज प्रोडक्ट चाहिए होता है, जो हमारी आप वेबसाइट पे जाके, sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जाके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। नीचे लिखे नंबर पे जाके भी कॉम्बोज जो हैं, नी पिलो है, एक्सरसाइज बॉल है, साथ में फोम रोलर है, रेजिस्टेंस लूप है, इसके कॉम्बोज बने हुए हैं। तो नीचे लिखे नंबर पे जाके आप WhatsApp Message करके वो कॉम्बो भी मंगवा सकते हैं, क्योंकि knock knee वाले पेशेंट जो हैं वो ज़्यादा बॉल और नी पिलो मांगते हैं ताकि उनका जो स्पेस है वो बना रहे। कि इन्होंने कईयों ने टेस्ट देना होता है, आर्मी में जाना होता है, तो उनको knock knees की वजह से प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए उनका लिए ये इस वेबसाइट पे भी अवेलेबल है और हमारे इस नीचे लिखे नंबर पे जाके भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। सेकंड, लोग पूछते हैं कि मुझे स्टिक यूज़ करनी चाहिए कि नहीं करनी। सबसे पहले तो स्टिक यूज़ करना जो है वो किसी के ऐसा लगता है किसी का मेरा जो कॉन्फिडेंस है वो लेवल कम हो गया, क्योंकि उसको बड़ा ऑकवर्ड सा फील लगता है जब वो स्टिक यूज़ करते हैं, मैं बाहर नहीं जा सकता, मैं स्टिक यूज़ करूँगा क्योंकि मैंने तो बहुत देर से इतना अच्छी अच्छी सैर की है, इतना एक्सरसाइज की है, अब मैं स्टिक लेके जाऊँगा तो कैसा लगेगा। ऐसी बात नहीं है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपका अगर नी बार बार लॉक हो रहा है तो आपको स्टिक ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आप स्टिक नहीं लेंगे तो कल को अनइवन जगह पे जा रहे हैं या स्टेयर्स उतर रहे हैं और नी एकदम से लॉक हो गया या मुड़ गया तो आप एकदम से गिर जाएंगे और गिरने से आपका हिप भी फ्रैक्चर हो सकता है, नी में भी इंजरी दोबारा हो सकती है। तो इसलिए जब आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है, किसी का सर्जरी होता है तो उसको वॉकर के साथ फिर स्टिक पे दिया जाता है, किसी के Osteoarthritis ग्रेड फोर होता है पर वो सर्जरी नहीं करवाना चाहते तो फिर उनको स्टिक ज़रूरी होती है, मैंडेटरी है, ज़रूर स्टिक लें। स्टिक लेना आप ये मत समझिए कि मुझे ऑकवर्ड लगेगा, आप ये समझिए अगर स्टिक नहीं लिया और इम्बैलेंस हो गया तो फॉल करने से जो प्रॉब्लम आएगी उसमें आपको इमीडिएट सर्जरी की ज़रूरत पड़ सकती है। तो अगर ये आपके ही बेनिफिट के लिए है, अगर आपने सर्जरी नहीं करवानी है तो अगर ग्रेड फोर है या ग्रेड थ्री है, अगर आपका वेडलिंग गेट हो गया, इस तरह से टेढ़ा मेढ़ा चल रहे हैं, एक और आपका नी बकलिंग कर रहा है, एकदम से चलते चलते नी रुक जाता है, पैर आपका आगे कदम नहीं ले पा रहे, तो उसके लिए आपको स्टिक ज़रूर लेना चाहिए। ये मैं उनको भी बोलूँगा जिनका हिप का प्रॉब्लम होता है। हिप प्रॉब्लम में भी हिप की प्रॉब्लम हो रही है, पेन ज़्यादा हो रहा है तो स्टिक लें ताकि आपका ताकि आप जब वॉकिंग कर रहे हैं तो बॉडी बैलेंस हो जाए। हाँ, अगर आप उसके साथ साथ उसको ट्रीटमेंट भी करवा रहे हैं, एक्सरसाइज भी करवा रहे हैं, तो हो सकता है थोड़ी देर के बाद वो ठीक हो जाए, उसके बाद स्टिक छोड़ दें, पर in the mean time stick ज़रूर लेनी चाहिए। तो अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि हमें नी में क्लिकिंग Sound आती है कई बार टक टक की आवाज़ आती है तो वो क्या नॉर्मल है? अगर तो वो आवाज़ आती है और पेन नहीं होता है तो ये चीज़ नॉर्मल है। पर अगर आपको पटेला यानी कि आपको चपनी से जब भी आप नी को फोल्ड कर रहे हैं या सीधा कर रहे हैं तो आपके पटेला से आवाज़ आ रही है, ऐसे क्लिकिंग Sound आती है, तो वो आपकी सिर्फ वीकनेस है मसल की। अगर आप वीएमओ मसल को स्ट्रेंथन कर लेंगे, patellofemoral syndrome पे मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने वीएमओ की एक्सरसाइज बताई है, वो आप ज़रूर करिए। आपको पता लग जाएगा कि धीरे धीरे करने से आपकी जो क्लिकिंग Sound है, क्योंकि पटेला की जो ट्रैकिंग होती है, जब हम नी फोल्ड करते हैं खोलते हैं तो एक ट्रैक में पटेला घूमता है। जब वो पटेला ट्रैक में नहीं घूमेगा, इधर उधर जाएगा, तो वो क्लिकिंग Sound भी करेगा। अगर ये Sound के साथ, आवाज़ के साथ पेन भी हो रहा है, जैसे हमारा मोस्टली Osteoarthritis में होता है या किसी इंजरी में होता है, तो अगर आवाज़ के साथ पेन आ रहा है फिर हमें देखना पड़ेगा MRI करवा के कि उसमें लूज बॉडी तो नहीं है, या अगर बोन टू बोन, जब हमारा Osteoarthritis सीवियर होता है तो बोन टू बोन बिल्कुल जुड़ी होती है, तब भी हमारी टक टक की आवाज़ आती है, जब भी हम नी, नी पे वेट डालते हैं तब भी आती है। तब हमें इसको ध्यान से सीरियसली लेना पड़ेगा। अगर आवाज़ के साथ पेन नहीं है तो सिंपल सा आप एक्सरसाइज कीजिए, विटामिन डी लेवल चेक कीजिए, कैल्शियम चेक कीजिए, उसके बाद उसको खाना शुरू करिए तो वो धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगा। आवाज़ आए पेन आए तो प्रॉब्लम है, आवाज़ आए पेन ना आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको धीरे धीरे एक्सरसाइज से मैनेज कर सकते हैं। तो ये थे आपके थ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो जिसका मैंने आंसर दिया। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है, आप कुछ कंसल्ट करना चाहते हैं तो नीचे लिखे नंबर पे जाके मुझसे वन टू वन कंसल्टेशन ले सकते हैं। ये पेड सर्विस है, इसकी छोटी सी फ़ीस है, इसको पे करके आप मुझसे वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए जिनको भी आपको पता है कि knee pain है, उनके मन में ये डाउट होते ही होते हैं, तो उनके साथ शेयर कीजिए। हमारा चैनल जो है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और प्रोडक्ट्स के लिए मैंने आपको बता दिया है, Sukoon physical therapy की वेबसाइट पर जाके आप प्रोडक्ट्स को ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.